आप लोग स्क्रीन पर दो ऊंचे ऊंचे टावर या फिर इमारत देख रहे होंगे और इन्हें आप लोग सुपरटेक ट्विन टावर के नाम से जानते हैं। पहले ये बनाए गए और अब आप ये आप देखेंगे कि इन्हें गिराया जा रहा है। और 28 अगस्त को ढाई बजे यानी कि दो बजकर तीस मिनट पर इन्हें गिरा दिया जाएगा। तो स्वाभाविक सी बात है कि आप सभी के मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि पहले अगर इन्हें बनाया गया तो गिराया क्यों जा रहा है। तो मुझे लगता है भारत को अगर आप लोग समझते हैं और यहाँ की सरकारों को, पुलिस व्यवस्था को, न्याय व्यवस्था को अगर जानते हैं तो आप लोगों के मन में ये क्लियर हो जाना चाहिए कि पहले आप देखते हैं कि, कि नियम कानूनों की धज्जियां उड़ाकर अनदेखी करके इस तरह के काम किए जाते हैं। फिर 10 से 20 साल बाद मालूम चलता है कि अच्छा एक काम तो आप देखिए नियम की अनदेखी, नियमों की धज्जियां उड़ा के बनाए गए, काम किए गए, तो उस पर आप देखते हैं कि फिर क्या होता है, कार्रवाई होती है। तो ऐसा ही इन टावरों के, इन इमारतों के बनने में नियमों कानूनों की कानूनों की धज्जियां उड़ाई गई और इन्हें बनाया गया। अब आप सभी जानते हैं कि इतने बड़े टावर बनाए गए तो इनमें आप देखिए हमारे देश के नेता शामिल होंगे, अधिकारी शामिल होंगे और कई बिल्डर भी शामिल होंगे और ये सामने आया भी जांच में। तो आज इसकी ट्विन टावर की क्या कहानी है बनने की और गिराने की क्या कहानी है, इस पर हम लोग विस्तार से बात करने वाले हैं। और आप देखिए कि आसपास आपको मालूम होना चाहिए कि 6000 से ज़्यादा लोग यहाँ रहते हैं। तो इन्हें गिराने में आप देखिए सावधानी भी बरती जा रही है कि कहीं किसी के मकान को क्षति ना पहुंचे, किसी के आप देखिए सामान को क्षति ना पहुंचे। और आप देखिए इसलिए चदरे से एक तरह से आप देखिए ढक दिए गए ये सभी बगल की जो इमारतें हैं। और ये सभी आपको देखने को मिलेगा, उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। और वैसे भी आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। नोएडा के सेक्टर 93A में आप लोगों को ए टावर देखने को मिलेंगे। और यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी 31 सीटें देखने को मिलेगी, लोकसभा में 80 सीटें देखने को मिलेंगी। और उत्तर प्रदेश में होते हैं तो आप सभी जानते हैं कि इस तरह के कई काम इलीगल उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में पहले भी होते रहे, अभी भी कई जगह आपको देखने को मिल जाएगी।
सबसे पहले तो आप लोग सुपरटेक कंपनी के बारे में जान लीजिए। सुपरटेक लिमिटेड एक गैर सरकारी कंपनी है और जिसे आप देखेंगे 7 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे को बनाया गया था। यह एक सार्वजनिक गैर सूचीबद्ध कंपनी है और इसे शेयरों द्वारा सीमित कंपनी के रूप में वर्गीकृत किया गया है। और सुपरटेक के फाउंडर आर के अरोड़ा ने 34 कंपनियां खड़ी की हैं, जिसमें सिविल एविएशन हो गई, कंसल्टेंसी हो गई, ब्रोकिंग हो गई, पेंटिंग हो गई, फिल्म्स हो गई, हाउसिंग फाइनेंस हो गई, कंस्ट्रक्शन हो गई। ये अलग अलग तरह की कंपनी आपको देखने को मिलेगी। 1999 में आप देखेंगे उनकी पत्नी संगीत अरोड़ा ने Supertech builders and promoters private limited नामक कंपनी शुरू की थी और दिल्ली एनसीआर सहित देश के 12 शहरों में सुपरटेक ने कई रियल एस्टेट प्रोजेक्ट लॉन्च किए हैं। और नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल ने मार्च 2022 में सुपरटेक कंपनी को दिवालिया घोषित कर दिया, यानी कि इनके दिवालिया निकल चुका है। और जिस पर अभी भी आप देखेंगे 400 करोड़ से अधिक का कर्जा है। और जो इमारतें गिराई जा रही हैं इसमें जो खर्चा होगा ये भी आप देखिए इसी कंपनी से वसूला जाएगा। सुपर twin tower को क्यों गिराया जा रहा है, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद इन टावरों को गिराने की कार्रवाई की जा रही है। अब सुप्रीम कोर्ट के बारे में बता देता हूं, आप सभी जानते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत है और जब आप देखिए कहीं से किसी को न्याय नहीं मिल रहा होता है तो वो सुप्रीम कोर्ट का रुख करता है और उसे उम्मीद रहती है कि उसे न्याय मिले। 28 जनवरी 1950 में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी और संवैधानिक संस्था है। अनुच्छेद 124 में आप लोगों को इसकी स्थापना की बात की गई है। दरअसल इन टावरों के निर, को निर्माण शर्तों का उल्लंघन कर बनाया गया है। नोएडा के सेक्टर तिरानवे स्थित 40 मंजिला ट्विन टावरों का निर्माण 2009 में हुआ था और सुपरटेक के दोनों टावरों में 950 से ज़्यादा फ्लैट्स देखने को मिलेंगे आपको। हालांकि बिल्डिंग के प्लान में बदलाव करने का आरोप लगाते हुए कई खरीदार 2012 में इलाहाबाद हाईकोर्ट चले गए थे और जिसमें आप देखेंगे 633 लोगों ने फ्लैट बुक भी कराए थे, जिसमें से आप देखेंगे 248 रिफंड भी ले चुके हैं। और दूसरी एक भी एक कहानी है आपको मालूम होना चाहिए, जो आस पड़ोस की आप देखिए कि एक तरह से इस ट्विन टावर के इमारत के आसपास जो कॉलोनियाँ हैं वो लोग भी आप देखिए कोर्ट में गए हैं, उन्होंने भी एक तरह से न्याय की उम्मीद की थी और 133 दूसरे प्रोजेक्ट में शिफ्ट हो गए थे, लेकिन दो सौ बावन ने अभी भी निवेश कर रखा है। और साल 2014 में नोएडा प्राधिकरण को जोरदार फटकार लगाते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ट्विन टावर को अवैध घोषित कर दिया था, उन्हें गिराने का आदेश भी दिया था। हालांकि तब सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट के आदेश पर रोक लगा दी थी, बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इसे गिराने के आदेश दिया। अब इसका पूरा मामला कैसे आगे बढ़ा? नोएडा सेक्टर के तिरानवे ए में एक हाउसिंग सोसाइटी के निर्माण के लिए नवंबर 2004 में नोएडा विकास प्राधिकरण सुपरटेक को जमीन का एक भूखंड आवंटित किया गया था। फिर आप देखेंगे 2005 में न्यू ओखला औद्योगिक विकास क्षेत्र भवन विनियमन और निर्देशन 1986 के तहत भवन योजना को मंजूरी मिलती है और जिसके तहत आप देखेंगे कुल 14 टावर और एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के निर्माण को मंजूरी मिलती है। सुपरटेक लिमिटेड ने नवंबर 2005 में एमराल्ड कोर्ट नाम से एक ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी का निर्माण शुरू किया और जून 2006 में सुपरटेक को उन्हीं शर्तों के तहत अतिरिक्त जमीन आवंटित कर दी गई। फिर आप देखेंगे दिसंबर 2006 में 11 फ्लोर के 15 टावरों में कुल छह सौ नवासी फ्लैट्स के निर्माण के लिए प्लान में बदलाव किया गया। फिर आप देखेंगे 2009 में सुपरटेक ने नोएडा प्राधिकरण के साथ मिली भगत कर ट्विन टावर का निर्माण शुरू कर दिया। ये टी सिक्स, टी सोलह और टी सत्रह टावर थे और दोनों टावर में आप देखेंगे कि को लेकर स्थानीय रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन ने विरोध करना शुरू किया, क्योंकि उनकी सोसाइटी के ठीक सामने, जिसे नोएडा अथॉरिटी ने पहले ग्रीन बेल्ट बताया था, वहां ये विशाल का टावर खड़े हो रहे थे। तो स्थानीय लोगों ने एक तरह से आप देखिए इसके का विरोध करते हैं। इन ट्विन टावर के निर्माण के दौरान अग्नि सुरक्षा मानदंडों और खुले स्थानों के मानदंड मानदंड का भी उल्लंघन किया गया। और इन टावरों के निर्माण के दौरान आप देखिए एनबीआर 2006, एनबीआर 2010 का उल्लंघन भी किया गया। और आप देखेंगे जिसके मुताबिक इन बिल्डिंगों के निर्माण के दौरान पास की अन्य बिल्डिंगों के बीच उचित दूरी का ख्याल नहीं रखा गया। और देखिए दूरी का ख्याल इसलिए रखा जाता है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर पास पास बना दी गई, आग जैसी घटनाएं हुई तो आप आसानी से बगल की बिल्डिंग में फैल सकती है, या ऊंची बना दी गई तो आप देखिए कि एक तरह से आप देखेंगे हवा हो या फिर आप देखिए कि धूप हो, रोक जाती है। नेशनल बिल्डिंग कोड 2005 को भी ताक पर रखकर इनका निर्माण किया गया। एनबीसी 2005 के मुताबिक ऊंची इमारतों के आसपास की खुली जगह का प्रावधान है और टावर टी सत्रह से सटे हुए खुले जगह लगभग 20 मीटर होना चाहिए था, जो 9 मीटर का स्पेस गैप उससे कम, काफी कम है। और सुपरटेक ट्विन टावर 16 के तहत आप देखेंगे निर्माण यूपी अपार्टमेंट्स एक्ट का भी उल्लंघन किया गया है। मूल योजना में बदलाव किया गया था, लेकिन बिल्डरों ने मूल योजना के खरीदारों की सहमति नहीं ली थी। और जिस एरिया में आप देखेंगे सुपरटेक ने अपने ग्राहकों को पहले ग्रीन एरिया में दिखाया था, बाद में धोखे से उसी में दो बड़ा टावर खड़े कर दिए गए। ब्रोशर में आप देखें ग्रीन एरिया देखकर घर खरीदने वालों के लिए एक ठगी से कम नहीं था।
फिर आप देखेंगे कोर्ट पहुंचता है ये मामला, 2009 में पूरा मामला कोर्ट पहुंचता है और एमराल्ड कोर्ट के रेजिडेंट्स ने कानूनी लड़ाई लड़ने का फैसला किया। 2010 में इसके खिलाफ कोर्ट में याचिका दायर की गई। बाद में एक्शन ना होने पर सोसाइटी के लोग 2012 में इलाहाबाद हाई कोर्ट चले जाते हैं। करीब डेढ़ साल तक हाई कोर्ट के मामले की सुनवाई चलती है। इसके बाद 11 अप्रैल 2014 को हाई कोर्ट ने विवादित टावर ध्वस्त करने का आदेश दिया। इतना नहीं, कोर्ट ने आरोपी नोएडा अथॉरिटी के अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की बात भी कही थी, ये इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा। फिर आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट में सात साल तक चलती है सुनवाई, सात साल तक। इसके बाद हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई और सुप्रीम कोर्ट ने करीब सात साल तक पूरा मामला चला और 31 अगस्त 2021 को कोर्ट ने सुपरटेक को बड़ा झटका देते हुए रेजिडेंट्स के पक्ष में फैसला सुनाया था और कोर्ट ने तीन महीने के अंदर दोनों टावर को ध्वस्त करने का आदेश दिया था, लेकिन कुछ कारणों से इसकी तारीख तीन बार आगे बढ़ाई जा चुकी है और अब जाकर फाइनल आप देखिए 28 अगस्त को गिर जाएगी। अब आप लोगों के मन में ये भी सवाल आ रहा होगा कि खरीदारों का क्या होगा जिन्होंने फ्लैट खरीदे थे। कोर्ट ने अपने फैसले में फ्लैट खरीदारों का भी ध्यान रखा है। कोर्ट ने बिल्डरों को दो महीने के भीतर बारह फीसदी सालाना ब्याज के साथ आप देखिए ट्विन टावर में फ्लैट खरीदने को सभी राशि वापस करने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही बिल्डर को रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन को दो करोड़ का भुगतान करने का भी निर्देश दिया है। और मार्च 2022 में सुपरटेक कंपनी को नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल ने दिवालिया घोषित किया था। कंपनी पर करीब आप देखेंगे 1200 करोड़ रुपए का अपकर्ज है। और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि टावर को गिराया जाएगा तो बारूद लगाया जाएगा, तो इमारत को ढाने के लिए बारूद लगाने का भी काम हो चुका है और इस इमारत को गिराने का काम एडिफिस और साउथ अफ्रीका की जेट कंपनी कर रही है। और चीफ इंजीनियरिंग का कहना है इंजीनियर का कि इसमें कुल 9640 हॉल किए गए हैं। एक तरह से आपको बताया ना कि 6000 से ज़्यादा लोग रहते हैं आसपास, आप देखिए बहुत सारी इमारतें हैं, तो उनका भी ध्यान रखना है। और जिसमें तकरीबन आप देखेंगे 3700 किलो बार किलोग्राम बारूद लगाया गया है। एक हॉल में इतना बारूद डाला गया है जितना कि वो सही से जिस कॉलम में डाला जाए उसे फाड़ सके। और इनके कनेक्शन का काम 25 अगस्त तक पूरा कर लिया गया। और आसपास के लोगों को आप देखिए अपार्टमेंट खाली करने को कहा गया है और यहाँ विशेष सुविधाएं भी ध्यान में रखी जा रही हैं। और बाद में आप देखिए यहाँ के लोग आ जाएंगे वापसी। और यहाँ आप देखिए कि 28 अगस्त को ये आप एक्स जो नोएडा एक्सप्रेस भी है वो भी बंद रहेगा। और जो विशेष सेवाएं रहती हैं आप देखिए इमरजेंसी रहती है, चाहे एम्बुलेंस की हो या आप देखिए फायर ब्रिगेड की हो, ये सभी भी यहाँ व्यवस्थाएं की जाएंगी। तो ये कहानी है पूरी आपकी सुपरटेक ट्विन टावर की। आप लोग क्या सोचते हैं इस पर ज़रूर अपनी राय दे सकते हैं, ठीक है।